आप सभी का एक बार फिर स्वागत है एस पी एन नाइन के इस खास कार्यक्रम में और मैं हूँ आपके साथ फरहान। भारत की स्थिति किस तरह की हो चुकी है? प्रदर्शन चल रहे हैं, हिंसा की घटनाएँ सामने आ रही हैं, बलात्कार की घटनाएँ आ रही हैं सामने, हत्या हो जाती है कभी हिंदूवादी नेता की, कभी एनसीपी के नेता की, उनकी भी कल हत्या हो गई है। तो इस तरह की घटनाएँ सामने आ रही हैं, लेकिन मौजूदा समय में देश की राजधानी का हाल कितना बेहाल है, यह सोचने वाली बात है। जहाँ देश भर से लोग कमाने आते हैं, राजधानी को सुरक्षित किया जाना चाहिए। आपने गणतंत्र दिवस के अवसर पर भी देखा, मेट्रो स्टेशन हो या रेलवे स्टेशन हो, किस तरह की सुरक्षा सुरक्षा व्यवस्था थी। लेकिन यह सुरक्षा व्यवस्था आखिर किन लोगों के लिए है? जो देश की राजधानी में हम देखते हैं सुरक्षा बल तैनात रहते हैं, पुलिस तैनात रहती है, आखिर वह सुरक्षा किसके लिए है जब आप सुरक्षा में नाकाम हो जाते हैं, घटनाएँ घट जाती हैं? तो यह व्यवस्था तो <coughs> बिल्कुल नाकाम साबित होती हुई नजर आ रही है। आपको मालूम होगा किस तरह दिल्ली में लगातार दो गोली चलाने के कांड हो गए। एक तो जामिया के छात्रों के ऊपर गोली चलाई गई, जहाँ एक छात्र भी घायल हो जाता है शादाब नाम का। वहीं shaheen bagh पहुंचकर kapil gurjar नाम का व्यक्ति भी हवाई फायर करता है, दो राउंड फायरिंग करता है, जिसके बाद उसे भी गिरफ्तार कर लिया जाता है। लेकिन अब तक इन पर राष्ट्रद्रोह का केस चार्जेस नहीं लगाए गए हैं। चलिए खैर, ये बातें तो अलग हैं। आपको याद होगा किस तरह arvind kejriwal यह कह रहे थे कि विधानसभा चुनावों के चलते भारतीय जनता पार्टी पूरी कोशिश करेगी कि दिल्ली में हिंसा की घटनाएँ हों, हिंसाएँ हों, जिससे मौजूदा सरकार भी बदनाम हो सकती है और जिस प्रकार से ये प्रदर्शन चल रहे हैं वह भी आरोपों के घेरे में आ सकते हैं। उन्होंने लगातार इस बात की भविष्यवाणी कर रहे थे और ये भविष्यवाणी सच होती हुई भी नजर आ रही है। इन दो गोलीकांड के बाद कल फिर एक गोलीकांड की घटना सामने आ गई है। जामिया के गेट नंबर पाँच के पास गोलीबारी हुई। जामिया कोऑर्डिनेशन कमेटी ने फायरिंग होने की तस्दीक की है। कमेटी के सदस्यों ने बताया है कि गेट नंबर पाँच के पास दो अज्ञात लोगों ने गोली चलाई है। गोलीबारी में किसी के भी हताहत होने की खबर नहीं है। डीसीपी ने इस बारे में कहा है कि जामिया नगर पुलिस स्टेशन के एसएचओ मौके पर पहुँच गए थे, घटना की जांच भी कर रहे थे। यहाँ पर arvind kejriwal की बात बिल्कुल भविष्यवाणी सही होती हुई नजर आ रही है। उन्होंने कहा था कि हिंसाएँ होंगी, दो लोग आते हैं गोली चला देते हैं, एक व्यक्ति तो पुलिस के सामने ही आता है, पुलिस हाथ बांधे हुए खड़ी रहती है और गोली चल जाती है। फिर यही घटना shaheen bagh के क्षेत्र में देखने को मिलती है। तो arvind kejriwal यहाँ कुछ गलत नहीं कह रहे हैं। जिस तरह प्रवेश साहिब सिंह वर्मा का एक बयान आता है कि arvind kejriwal आतंकवादी हैं, अब तो यह बात यहाँ उल्टी होती हुई नजर आ रही है। arvind kejriwal तो पहले से ही कह रहे थे कि पुलिस हमारे हाथ में है नहीं, गृह मंत्रालय संभालेगा, गृह मंत्रालय क्या पुलिस को सख्ती से आदेश या निर्देश नहीं दे रहा है? जिस तरह ये घटनाएं बढ़ती जा रही हैं, गृह मंत्रालय पर भी उंगलियां उठ रही हैं और मौजूदा delhi police पर भी उंगलियां उठाने का मौका मिल रहा है। और ये मौका क्यों नहीं भुनाएगा विपक्ष? आखिर दिल्ली की सुरक्षा भी करनी है। इस तरह की घटनाएं अब हो रही हैं तो आने वाले समय में यदि सरकार नहीं आती है तो फिर किस तरह की और घटनाएं भी सामने आएंगी, किस तरह के नए समीकरण सामने आएंगे? इस संबंध में आपकी राय महत्वपूर्ण है। क्या arvind kejriwal की भविष्यवाणी सच होती हुई नजर आ रही है? जिस तरह लगातार तीन गोलीकांड हो चुके हैं, आखिरकार इन अपराधियों के सर पर हाथ किसका है? क्या इनको पुलिस का खौफ नहीं है? मौजूदा सरकार का खौफ नहीं है? इस संबंध में राय देना बिल्कुल भी ना भूलें। कार्यक्रम को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।